सब्सक्राइब कीजिए learnbasics को और बेल आइकन को दबाइए कुछ नया सीखने के लिए।
तो फ्रेंड्स एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है, मैं हूं vishvaa. तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft Word में Resume कैसे प्रिपेयर करते हैं, वो भी कुछ ही मिनटों में। आप Resume कह सकते हैं, सीवी कह सकते हैं या बायोडेटा कह सकते हैं। और इसके लिए आपको कोई बहुत डिटेल एडिटिंग जानने की भी जरूरत नहीं है। अगर आप बेसिक एडिटिंग भी जानते हैं तो भी आप बहुत ही प्रोफेशनल Resume प्रिपेयर कर सकते हैं Microsoft Word में। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में जानेंगे कैसे। Microsoft Word पर बेसिक से लेकर एडवांस तक के वीडियोस देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में playlist का लिंक दिया है, वहां से जाकर के आप वो वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले हमको लेफ्ट हैंड साइड में जाना है File टैब में। इधर देखिए ये रहा File टैब, इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ से New पे सेलेक्ट कर लीजिए, New पे क्लिक कर दीजिए। तो जब आप New पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन मिलेंगे। हमको यहाँ पर जाना है सजेस्टेड सर्चेज में। ये रहा सजेस्टेड सर्चेस। अब यहाँ पर आप देखिए ये रहा Resume एंड Cover Letter का ऑप्शन, ठीक है, इस पे क्लिक कर दीजिए और Microsoft Word आपके सामने बहुत सारे टेम्पलेट ला करके रख देगा। अब यहाँ से आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से अपना मन चाहा टेम्पलेट सेलेक्ट करिए और उसको सिंपल एडिटिंग करते जाइए। जैसे कि मान लीजिए कि मुझे ये टेम्पलेट पसंद आया तो मैंने इस पर डबल क्लिक किया। यहाँ से देखिए क्रिएट का बटन आपको दिख रहा है, ठीक है, अभी थोड़ी देर के लिए हट गया, अभी वापस आ जाएगा, बस थोड़ा सा वेट करिए। वो डिपेंड करता है मैनेजमेंट, सॉरी वो इंटरनेट स्पीड पे। ये देखिए ये क्रिएट बटन यहाँ पर दिख रहा है, बस इस पर क्लिक करिए और ये आपके सामने Microsoft Word के पेज पर आ जाएगा। बस थोड़ा सा वेट करिएगा, थोड़ा इंटरनेट स्लो होने पे कभी-कभी थोड़ा सा टाइम ले लेता है ये। ये देखिए ये आपके सामने Microsoft Word के पेज पे आ गया। अब यहाँ पर आप एक-एक करके सारी डिटेल चेंज करते जाइए। मान लीजिए प्रोफाइल आपको यहाँ पे चेंज करनी है, प्रोफाइल चेंज कर दीजिए, कॉन्टैक्ट चेंज कर दीजिए, नाम यहाँ पे चेंज कर दीजिए, फोटोग्राफ चेंज कर दीजिए, जो भी कुछ आप यहाँ चेंज करना चाहें एक एक चीज़ चेक करते जाइए और अपने हिसाब से एडिटिंग करते जाइए। ठीक है, जब आपकी एडिटिंग पूरी हो जाए, ठीक है, तो आपको जाना है वापस से लेफ्ट हैंड साइड में ही देखिए File टैब पे, और यहाँ सेव एज का ऑप्शन आपको मिलता है। इस पर क्लिक करके आप अपने मन चाहे फोल्डर में अपनी File सेव कर लीजिए और अपना Resume प्रिपेयर कर लीजिए।